इस वक्त मेरे साथ मौजूद है Nawab Kazim Ali उर्फ Naved Miyan, जिनसे हम बात कर लेते हैं। जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल JANTA AUR SATTA में।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।
ये जो समाजवादी पार्टी की एक बड़ी हार हुई है Rampur में, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, ये समाजवादी की नहीं है, आज़म की हार हुई है, क्योंकि यहाँ समाजवादी आज़म ही है। उसके उसने पार्टी को ऐसे तैयार किया था कि अगर जो पार्टी का जो उसकी पहचान है वो आज़म से ही है। तो मैं समझता हूँ कि ये आज़म, सबसे बड़ी आज़म की हार हुई है और पहली बार Rampur के लोगों को, हम सब लोगों को आज़ादी मिली है इसके डिक्टेटरशिप से, इसके तानाशाही से। और मैं मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ उन सब लोगों को जिन्होंने आकाश सक्सेना को वोट दिए और ये कदम उठाया और ऐसे तानाशाह को यहाँ से निकाल दिया जो मेरे ख़्याल से बाहर का कोई कर नहीं पा रहा था, वो हमारे लोगों ने खुद ही किया।
तो समाजवादी पार्टी ये बड़ा आरोप लगा रही है कि ये जो जीत है वो प्रशासन की जीत है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, वो तो आरोप लगाएंगे, वो कैसे मान लेंगे कि उनका जो उनका जो पॉपुलैरिटी है वो ख़त्म होने वाली है, उनका जो एक चमक थी वो बुझ रही है। वो तो प्रशासन सबसे आसान निशाना बनाना प्रशासन होता है। अगर वो प्रशासन को निशाना बनाना चाहते हैं तो इससे पहले जो आज़म जीतता रहा है तो क्या वो प्रशासन की वजह से ही जीतता रहा? इसका माने तो यही होता है कि प्रशासन ने पहले भी आज़म को जिताया था, दस बार, जो भी जितनी बार भी वो जीता है। तो ये तो सब बे, बेकार की बात है। लोग लोग अब जागरूक हो गए हैं और वो चाहते हैं कि Rampur में थोड़ा जो बिल्कुल गड्ढे में इसने आज़म ने घुसा दिया था उसको गड्ढे से बाहर निकाल के और तरक्की की ओर लेकर आए। और मैं समझता हूँ कि आकाश सक्सेना ऐसे विधायक हैं उनमें वो क्रेडिबिलिटी भी है और उनमें वो आ, ताकत भी है कि वो इस चीज़ को आ, वो कामयाब होंगे और हमें जिन चीज़ों से हम महरूम थे उनसे वो हमें वापस मिलेंगी।
ये उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भाजपा की एक बड़ी जीत हुई है Rampur में, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं एक मिसाल देना चाहता हूँ। छियानवे में मिलक बिलासपुर विधानसभा से मैं पहला मुसलमान विधायक बना हूँ। ना मुझसे पहले कोई बना, ना मेरे बाद कोई बना, तो मैं पहला था। तो ये परिवर्तन और लोगों का जो एक उनकी सोच होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है। उसी तरीके से यहाँ से कभी गैर मुस्लिम विधायक नहीं हुआ है, इस दफ़ा हो गया। जैसे बिलासपुर में कभी मुस्लिम विधायक नहीं होता था, मैं हो गया। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन हाँ, ये ये हमें इस बात की खुशी है कि लोगों ने इस बार पूरी तरह से, चाहे कम लोगों ने किया, लेकिन इक्यासी हज़ार लोगों ने ये तय किया कि हमें बदलाव चाहिए। और सैंतालीस हज़ार लोग जो हैं वो अभी भी गड्ढे में, अभी भी अंधेरे में भरे हुए हैं। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि वो भी अंधेरे से निकल के आ ही जाएंगे।
जी, भाजपा को समर्थन देने के बाद कांग्रेस ने आपको पार्टी से निष्कासित किया है, उसके लिए क्या कहना?
देखिए, <laughs> मुझे हंसी आती है। एक तो कांग्रेस पार्टी की जो आज उनकी जो हालत है उस पर भी हंसी आती है, और मेरे पास किसी ने एक लेटर भेजा, एक नोटिस था कि आपको अनुशासनहीनता के लिए पार्टी से निकाला जाता है। अब अनुशासनहीनता तीन चीज़ों में हो सकती है, या तो आपके पार्टी का प्रत्याशी हो, आप उसका विरोध कर रहे हो, या पार्टी का किसी के अलायंस बना है किसी पार्टी के साथ तो आपको अलायंस पार्टी का आप उसका विरोध कर रहे हैं, या पार्टी ने कोई दिशा निर्देश दिए हैं कि आपको फलाने प्रत्याशी का समर्थन करना है, आप उसका विरोध कर रहे हैं। लेकिन जब तीनों में से कोई चीज़ नहीं हुई तो अनुशासनहीनता कहाँ से हो गई? तो मुझे इस चीज़ पे हंसी आई। और कांग्रेस पार्टी के जो भी लोग हैं उनकी आंखों पे तो पट्टी बंधी हुई है, वो तो अंधे हैं, जैसे कि समाजवादी का अध्यक्ष कांग्रेस को कह रहा है कि मुझे यहाँ से निकालें। मुझे तो उस चीज़ पे ये तो देखिए कि किस तरीके से ये चीज़ हुई। तो इसमें मैं कल भी आज़ाद था, आज भी आज़ाद हूँ और भविष्य में भी आज़ाद रहूँगा। जो मेरा मकसद था आज़म का विरोध करना, उसके परिवार का, उसके प्रत्याशी का, दुनिया में कोई ताकत मुझे उससे रोक नहीं सकती है। तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। वो रखें निकालें उससे कोई मायने नहीं। लेकिन जो मकसद मेरा था वो उसमें मैं कामयाब हुआ दूसरी बार। पहली बार लोकसभा में, दूसरी बार Rampur शहर विधानसभा में, और अब आने वाला है स्वार का उपचुनाव, उसमें भी हमें इंशाअल्लाह कामयाबी मिलेगी।
जी, आप जो कह रहे हैं कि स्वार में उपचुनाव आने वाला है, उस उसमें वो कैसा उपचुनाव है, आप किधर की ओर इशारा है?
दे उपचुनाव तो आएगा। अब्दुल्ला ने अपने नामांकन में फर्जी जन्मतिथि भरी, उसमें अदालत में इलेक्शन पिटिशन हुआ, अदालत में उन्हें उसे फर्जी माना गया, उसके ख़िलाफ़ वो सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने भी फर्जी माना। तो यहाँ जो मुकदमा चल रहा है इसका, उसमें सारी प्रोसीडिंग्स हो गई हैं और जो डिस्ट्रिक्ट ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, सेशंस कोर्ट है, उसमें उसमें जजमेंट आने वाला है। और अगर आप नामांकन में फौजरी करें या किसी तरह का फ्रॉड करें तो ऐसा है कि आप भारत के संविधान के साथ फ्रॉड कर रहे हैं, कम से कम दस साल की सज़ा। और हलफनामे माँ बाप ने लगा दिए कि इसकी जन्मतिथि सही थी, तो तीनों ने फ्रॉड किया है तो तीनों को सज़ा होनी है। और कोई ये हमारे संविधान में कोई भी आदमी जिस जो कन्विक्टेड हो वो पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं कर सकता है, तो उसकी विधानसभा रिक्त होगी, तो उधर दोबारा उपचुनाव होगा और उसका रिजल्ट भी जो एक फ्लो चल रहा है रामपुर में उसी तरीके से होगा। मुझे तो इस चीज़ का दुख है कि टैक्स पेयर्स का जो पैसा है वो इन चुनाव में बर्बाद हो रहा है और वो बर्बादी का कारण सिर्फ आज़म, उसकी पत्नी और उसका बेटा है। तो इनको तो नकार देना चाहिए जनता को। 2022 ये साल जब से शुरू हुआ जनवरी में आचार संहिता लगी, आज तक लगी हुई है, क्योंकि एक हर तीन तीन महीने के बाद चुनाव हो रहे हैं। प्रशासन जिनका जो अपना काम नहीं कर पा रहे हैं वो चुनाव के जो जो भी उसका प्रोसेस है उसमें लगे रहते हैं। अब तेईस शुरू होने वाला है, अब नगर पालिका चुनाव है, उसके बाद स्वार का उपचुनाव होगा, उसके बाद एमएलसी का चुनाव होगा। चमरौआ का जो विधायक है उस पर सत्ताईस क्रिमिनल मुकदमे, उसमें किसी एक में दो साल की सज़ा हुई, वो भी रिक्त होगी, वहाँ भी चुनाव होगा, फिर लोकसभा आ जाएगा। तो दो साल इस ज़िले में सिर्फ चुनाव ही होते रहे, ये हमारा दुर्भाग्य है।
देखिए, Azam Khan सत्ता में नहीं रहे तो अब यूनिवर्सिटी का क्या होना है, क्या मुद्दा है यूनिवर्सिटी?
यूनिवर्सिटी तो सरकार को ले लेनी चाहिए, क्योंकि उसमें जो जितना जो ट्रस्ट है, जौहर ट्रस्ट है, उसमें जितने ट्रस्टी हैं सब क्रिमिनल्स हैं, सबके ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं। तो जो जिसका मैनेजमेंट ही क्रिमिनल है, आप समझ सकते हैं कि बच्चों का भविष्य वो क्या बनाएंगे। तो ये पूरा ट्रस्ट गवर्नमेंट सरकार को ले लेना चाहिए और सरकार अपने तरीके से चलाए, जैसे और कितने विश्वविद्यालय चल रहे हैं हमारे प्रदेश में, उस तरीके से इस यूनिवर्सिटी को भी चलाया जाए। और मैं जितना मुझसे हो सकेगा मैं भी कोशिश करूंगा। और अब जो आकाश सक्सेना विधायक बन चुके हैं उनका वो भी ये चाहेंगे, और मेरे ख्याल से हर इंसान चाहता है कि भाई आप डेढ़ डेढ़ लाख, दो दो तीन तीन लाख रुपए अगर बच्चों की फ़ीस भर रहे हैं तो उसका मैनेजमेंट की जब छवि सब फौज फ्रॉड और क्रिमिनल्स हैं तो बच्चों के ऊपर उसका क्या इंप्रेशन होगा। तो फ़ौरन उन्हें ले जा लेने लेना चाहिए ट्रस्ट, सरकार को मिलना चाहिए।
ये थे मेरे साथ Naved Miyan जी, जिनका कहना है कि यूनिवर्सिटी की कमान अब सरकार को ले लेनी चाहिए। मेरे सहयोगी के साथ मैं अंजू प्रजापति, JANTA AUR SATTA, Rampur.